तो भई इस स्मार्ट वोज को कोन नहीं जानता ये है फायर बोल्ट की सूपर नुवा जो आठ नुव महीने पहले लोन शुई थी तीन हजार रुपेस का रेट था बट अभी के लिए जो प्राइस है वो आज का 2,000 रुपीज एंड 2,000 रुपीज न आपको सूपर अमलोड डिस्प्लेइ 100 प्लस फोर्ट मोड़ 100 प्लस फोर्ट फीज एंड धेरो सारी नाजाने क्या क्या चीज आपको मलते है तो क्या 2,000 में इसको पर्शेज करना वर्थिट रहेगा वेले को महनी रहेगा या नहीं रहेगा तो गाइस ऐसी एडिस के लिए आप मेरा टेलिग्राम चैनल फोलो कर सकते हैं मेरे को एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सार सार इंस्ट्राग्राम पे भी फोलो कर सकते हैं सो सबसे पहले करते हैं इसको अन्बोक्स अन्बोक्सिंग में आपको यहां पे काफी बड़ा बोक्स मिल जाता है सब्सक्राइब करें, यहां पर स्क्वेर डाल में मलते हैं, पूरा मेलिक फ्रेम है, एक क्राउम में लेगा, एक पुश बटन में लेगा, उनके बीच में माइक्रफोन है, अनदर साइड पर आपको स्पीकर गडेल मलते है, स्ट्रेप है रिमुवबल, बट यह जो अपल स्ट्रेट की पिक्सल डेंस्टी कंटेन करता है, एं आउट्डोर में भी काफी ब्राइट है, वेकोज 500 निट्स के ब्राइटस के ब्राइटस कंटेन होती है, एं साथ साथ यहां पर दो AOD का उप्शन मल जाता है, अनलोग और डिजिटल, अनफोर्टिनेटल, अनफोर्टि इसके बाद ठीक ठाक से बैजल समय जाता है, इतना कम बैजल नहीं देखने के लिएगा, तो आप बैजल स्वाइज थोड़ा से यहां पर देख के चलिए, एं इस स्मार्ट वोच की एक खास बात यह है, जो Apple वोच वाले फेस हैं, वो आप चेंज कर सकते हैं, टैप टैप क करके, तो वो तीन से च्यार कलर का यहां पर ऑपिशन देता है, वैसे वोच फेस चेंज करें के लिए, आप कराउन का यूज कर सकते हैं, स्मार्ट वोच में साथ से आठ वोच फेस आपके स्टोर होते हैं, एक गुड नमबर आपको मिल जाता है, जहां तक एप्लिकेशन के दाफिक नाम के एक एप्लिकेशन, जो कि फायरपल्ट की मोस्टली स्मार्ट वोच से स्पोर्ट करते हैं, डाउनलोड करेंगे, एंड कनेक्टिविटी काफी एजए है, एंड काफी कम टाइम में आप इसको पेर कर सकते हैं, आपके फोन के साथ, पेरिंग के बाद सारी ची से संसर की बात आ जाती है, क्योंकि काफी लोग डिपेंड होते हैं, मीन परपल होता लोगों का, हेल्ट सेंसर वाइस, समार्ट वोच को परचिस काना चाहिए, वो पैरमेटर हो, नमरोग स्पोर्ट मोड हो, या फिर जो हेल्थ मोनिरेट डीडा है, हार्ट रेट ये एस्प जिसमें accuracy वाइस तो कोई भी default नहीं है, कोई भी fake sensor तो आपको देखने के लिए नहीं मिलेंगे, on arrest भी काफी अच्छी तरह से work करते हैं, मैं oxymetor के साथ इसको compare कर रहा था, जो data आ रहा था, वो काफी accurate मेरे को लगा, जो fake sensor नहीं, plus point या पर आपको मिल जाता है, but pedometer के जग आपको काफी सारे आपको बन जाते हैं, तो आप अपनी गेम खेलते हैं, उसके recording सेट कर सकते हैं, उसके बाद आपको data के smartwatch में देखने के लिए मिल जाएगा, जहां तक IP rating के बाद है, यह है IP 67 rated, under order तो थोड़ा time के लिए survive कर सकते हैं, but जी हां, hand वोगरा वोश करें, तो आपको smartwatch निकाल लेगे हैं, जुरूथ नहीं बढ़ने वाली, तो यह तो था आपका health sensor and health monitor, but display वाले पार्ट में एक बाद फिर से आ जाते है, UI की बात कर लेए तो जो display है, वो कैसे AMOLED है, विच में काफी bright है, color भी काफी अच्छी तरह चे आपको देखने मलते हैं, but क्या कोई lag है, जी नहीं, कोई भी lag देखने के लिए नहीं मिलेगा आपको smartwatch में, एक multi screen वाला option मिल जाता है, उसको आप drag करेंगे, तो आपकी main जो display है, या फिर menu function आप वहाँ पीछ ले जाएंगे, each menu style मिल जाते हैं, जो आप अपनी kindness के according, अपने users के according set कर सकते हैं, बात करे calling function क सकते हैं, तो आप 8 contact save कर सकते हैं, smartwatch में आपको contact save का option मिलता है, recent call आप चेक कर सकते हैं, इवन दो dial pad का option आपे मिल जाते हैं, तो अगर आपको कोई number याद आप वो dial कर सकते हैं, in case of emergency, 100 पे call करना है, 109 पे call करना है, या कहीं भी आपको call करना है, आप कर सकते हैं, जहां ते calling experience की बाद रजल के हां पे हैं, call result काफी अच्छे थे, फिकोज यहां पे SD microphone आपको मिलता है, एंड आप indoor हो या outdoor हो, आप calling यूज कर सकते हैं, आपके smartwatch पे, तो calling wise भी काफी यहां पे सीना होने वाला है, जहांद एक additional features की बाद आ जाती है, काफी सारे features fireboard ने दिये हैं, woman health आपको मिल जाता है, weather update मिल जाता है, जहांपे 6-7 दिन का weather आप चेक कर सकते हैं, एक game मिलेगा खेलने के लिए, calculator का function मिल जाता है, तो under go आप calculation कर सकते है, आपकी wrist से direct ले, AI assistant मिलता है, Google हो, CD हो, दोनों यहां पे compatible है, music control है, music आप अपनी smartwatch में सुन भी सकते हैं, क्योंकि यहां पे blood connectivity के दुवारा आप वो चीज़ प्ले कर सकते हैं, control की बाद तो आपको मिल जाते है, then camera control आपको मिल जाएगा, EUD के feature मिलता है, दो, AMOLED में आपको मिलता है, digital and analog वो आप यूज कर सकते हैं, basic feature जो होते हैं, stopwatch, timer and alarm clock वैसे आपको मिल जाते हैं smartwatch में, तो आप basic से लेके advanced तक mostly features smartwatch में content करते हैं, एक AMOLED display मिल जाते हैं, मैं तेक एक frame मिलता है, apple watch ultra जैसा look यहां पर आपको देखने हैं मिलेगा, slip data आप चेक कर सकते हैं, जो basic चीज़े होते हैं, वो smartwatch में आपको मिल जाते हैं, थोड़ा सा advanced भी आप मान सकते हैं, तो guys under 2000 रुपी अगर आप इसको claim कर सकते हैं, तो one of the best smartwatch है, इस budget में आप इसको ले सकते हैं, but limited time के लिए offer है, offer अगर अगर मिस करेंगे, then I can't help you, तो guys purchase के लेना, एंड इस वीडियो के लिए था इतना ही, मिल दा नेक्ट रोड़ी में, until then, stay tuned to you soon, bye-bye.